हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बढ़िया हैं, भले चंगे हैं। मैं भी बढ़िया हूँ एंड आप लोगों से एक अपडेट शेयर करनी थी। मैंने इंस्टाग्राम पे एक नया पेज क्रिएट किया है, kiran shahppuri एकेडमी, और ये पेज स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो टैरो सीखने में इंटरेस्टेड हैं, टैरो में अपना करियर बनाने में इंटरेस्टेड हैं। तो ज़रूर इस पेज को फॉलो करें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें related and connected to learning tarot I will be sharing, exclusive tips, insights, upcoming workshop. इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए September 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि September मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आप क्या महसूस करेंगे, आप दोनों के बीच में September मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप September मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं September 2024 की लव टैरो रीडिंग। चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि September 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली September मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइव ऑफ कप्स, और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर September स्टार्टिंग में कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, आप इमोशनली थोड़ा सा लो फील करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर सबके लिए डिफरेंट चीज़ें होंगी जो आपको किसी लेवल पे परेशान कर रही हैं, लेकिन ये कार्ड कहता है कि आप थोड़े मायूस हो रहे हैं और जो भी चीज़ आपके Relationship में ठीक नहीं चल रही है आप उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है कि आपसे कोई गलती हुई, आपके Partner से कोई गलती हुई, उसके बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, उसको लेकर अफसोस आपको हो रहा है। कभी-कभी होता है ना, हमें लगता है मैंने ऐसा क्यों कहा, मैंने ऐसा क्यों करा, काश ऐसा ना हुआ होता, तो इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। और रीज़न फिर से मैं कहूँगी सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन डीपर लेवल के लिए कीप काम का कार्ड कहता है जो भी चीज़ आपको सरफेस लेवल के लिए परेशान कर रही है, मायूस कर रही है, किसी लेवल पे मैं ये भी कह सकती हूँ दुखी कर रही है, आपकी मन ही मन पूरी कोशिश है कि आप you know इन एनर्जीज़ को ओवरकम करें, आप ओवर रिएक्ट ना करें Partner की किसी बात के लिए, आप हाइपर एक्टिव ना हों और एग्रेसिव ना हों, थोड़ा सा अपने आप को शांत रखने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है मेडिटेशन या कोई भी और टेक्निक आप यूज़ कर रहे हैं अपने मन को, अपने आप को शांत करने के लिए। और कहीं मिड September के लिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है आप काफ़ी बेटर महसूस करते हुए दिख रहे हैं।
कहीं एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आपका रिवाइव होता हुआ दिख रहा है। आप Relationship को लेकर, Partner को लेकर या इन जनरल अपनी लाइफ को लेकर भी काफ़ी मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं और करेजियसली बोल्डली चीज़ों को सरफेस लेवल के लिए डील करना चाह रहे हैं और जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स आपकी तरफ से रिक्वायर्ड हैं आप लेते हुए दिख रहे हैं। लेकिन मन ही मन आपको पता है या आपको इस चीज़ का एहसास है, रियलाइजेशन है कि थोड़ा सा तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, आपको सब्र रखना पड़ेगा, इम्पल्सिव होने से कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए फिर से मैं करेक्ट कर लूँ खुद को ही, आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं लेकिन आप इम्पल्सिव नहीं हो रहे हैं, बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं और सरफेस लेवल पे जो भी कर रहे हैं मन ही मन एक सब्र, एक पेशेंस, एक इत्मीनान आप रखते हुए दिख रहे हैं। एंड September के लिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है आप अपने Partner के साथ लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है शादी चाह रहे हैं, लिव इन चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि बस you know यही है वो जिनके साथ आप अपनी पूरी ज़िंदगी बिताना चाहते हैं, आप फैमिली चाहते हैं और कहीं देखिए एक हैप्पीनेस, जॉय भी आप अपने Partner के साथ ही महसूस करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन मन ही मन के लिए इनसिक्योरिटीज़ का कार्ड कहता है कि एक फियर, एक इनसिक्योरिटी भी रहती हुई दिख रही है। अब यहाँ पर भी सब जेमिनीज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कहीं फिर से मैं कहूँगी Partner के साथ, Partner का साथ हमेशा के लिए चाह तो रहे हैं लेकिन मन में एक डर, एक फियर, एक इनसिक्योरिटी भी महसूस कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है ओपन्ड गेट, और ये कार्ड कहता है कि पीछे अगर किसी भी लेवल पे आपके Partner ने आपके और अपने बीच का दरवाज़ा अगर बंद किया था। अब देखिए ये सब जेमिनीज के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपसे इतनी बातचीत नहीं कर रहे थे, इंटरैक्ट नहीं कर रहे थे, बिल्कुल अगर पीछे उन्होंने आपसे बातचीत करनी बंद कर दी थी, या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है आपको सोशल मीडिया पे ब्लॉक किया। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि बातचीत कर रहे थे लेकिन मेंटल इमोशनल बिल्कुल एक कनेक्ट आपको नहीं महसूस हो रहा था। आपको ऐसे लग रहा था जैसे कि उन्होंने फिर से मैं कहूँगी अपने दिल का दरवाज़ा या फिर अपने मन का दरवाज़ा आपके लिए बंद कर दिया। तो कहीं September स्टार्टिंग में या कुछ टाइम से वो दरवाज़ा उनका खुलता हुआ दिख रहा है, वो इस Relationship के लिए ओपन होते हुए दिख रहे हैं, वो कहीं इस Relationship के लिए फिर से you know एक दरवाज़ा जो उन्होंने बंद किया था वो खोलना चाह रहे हैं या फिर खोल रहे हैं, और कहीं इसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स लेना तो चाह रहे हैं लेकिन नहीं ले पा रहे हैं। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ जिस तरीके से वो इस Relationship को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं उस तरीके से नहीं बढ़ा पा रहे हैं। अब यहाँ पे भी देखिए सब जेमिनीज के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन चैरियट रिवर्स का कार्ड कहता है शायद उतना कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे हैं, और ये भी हो सकता है कि वो देखिए या तो उतना एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं जिस तरीके से वो चाहते हैं, या ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। ये कार्ड रिवर्स है तो इसी एनर्जीज में कहीं एक बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा, कहीं you know confidence नहीं फील कर रहे हैं, कॉन्फिडेंट नहीं फील कर रहे हैं, या फिर कुछ के लिए हो सकता है ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं। एंड कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी कि यहाँ पे डिवाइन काउंटर पार्ट का कार्ड कहता है कि मन ही मन उनको ऐसे लग रहा है कि भाई आप ही उनके सोलमेट हैं, आप ही उनके Twin flame हैं, आप ही उनके बेटर हाफ हैं जिनके साथ वो पूरी अपनी ज़िंदगी बिताना चाहते हैं। या अगर ऐसा नहीं भी सोच रहे हैं तो बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्ट आपके साथ मन ही मन महसूस तो कर रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, कहीं उनका कम्युनिकेशन काफ़ी ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहा है और आपको ऐसे लग सकता है जेमिनीज पता नहीं इनके मन में आपके लिए लव है नहीं है, पता नहीं ये आपके लिए इमोशनल है या नहीं है। तो अगर ऐसा लगे डाउट ना करें, उनकी मन ही मन की एनर्जीज जो वो सरफेस लेवल के लिए दिखा रहे हैं उससे एकदम से कॉन्ट्ररी हैं। सरफेस लेवल के लिए थोड़े से रफ, थोड़े से रैश, थोड़ा सा एक ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड कम्युनिकेशन और मैच्योर तरीके से मिड September में रहेगा। स्टार्टिंग September में थोड़ा सा रफ रह सकता है एंड आपको ऐसे लगेगा कि माइंड से चल रहे हैं, बहुत ही लॉजिकल हो रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। मन ही मन वो आपके बारे में कुछ और सोच रहे हैं, मतलब बहुत एक स्ट्रॉन्ग कनेक्ट महसूस कर रहे हैं। एंड एंड September के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि आपको उनके एक्शन, इनिशिएटिव्स, बॉडी लैंग्वेज से भी जाहिर हो जाएगा कि वो आपका साथ हमेशा के लिए चाहते हैं। और इनफैक्ट देखिए आप और आपके Partner की कहीं सिमिलर सी एनर्जीज हैं। आपके लिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, आपके Partner के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो ब्रॉडर लेवल के लिए इन दोनों ही कार्ड्स का मतलब होता है टुगेदरनेस, कंपेनियनशिप, मैरिज, ये लिव इन, हमेशा के लिए साथ। तो आप दोनों ही you know and September में सिमिलर सी एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। और आपके Partner के लिए डीपर लेवल के लिए मेनी ऑप्शंस का कार्ड कहता है हो सकता है कि जब पीछे वो आपसे उतना बात नहीं कर रहे थे या आपको ऐसे लग रहा था कि उन्होंने अपने दिल के दरवाजे या अपने दरवाजे बंद कर दिए हैं, तो बहुत सारे लोगों से उन्होंने कनेक्ट किया, बहुत सारे लोगों से उन्होंने बातचीत करी और इतने सारे लोगों से बातचीत करने के बाद उनको ये एहसास हुआ कि आपके जैसा कोई नहीं है। जो एक कनेक्शन वो आपके साथ महसूस करते हैं, जो एक फीलिंग, जो एक you know love उनके मन में आपके लिए है, वो कभी किसी और के लिए उन्होंने उस तरीके से महसूस ही नहीं करा। और कहीं बहुत इसी चीज़ को लेकर एक क्लैरिटी भी एंड September में उनको आती हुई दिख रही है। अब देखते हैं कि September मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए September मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है इनफिडिलिटी। अब देखिए इनफिडिलिटी का मतलब लिटरली चीटिंग नहीं होता, स्पेशली जब हम एक जनरल रीडिंग कर रहे होते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग देख रहे हैं, पॉसिबल नहीं है कि सबकी लव लाइफ एक जैसी हो। तो यहाँ पे देखिए कुछ के लिए इनफिडिलिटी का मतलब लिटरली हो सकता है, और इक्का दुक्का लोगों की मैं ज़्यादा बात करूँगी कि भाई चीटिंग है। आप या आपके Partner की फिज़िकल इंटीमेसी हुई Partner के अलावा, ये इक्का दुक्का लोगों की बात कर रही हूँ। अदरवाइज़ देखिए, अगर आप टेक्स्ट पे भी फ्लर्ट कर रहे हैं या फिर लव इमोशंस फीलिंग्स की बात कर रहे हैं दूसरे जन से Partner के अलावा, तो ये भी चीटिंग होती है ना। तो यहाँ पर इनफिडिलिटी का मतलब ये भी है। या अगर आप टेक्स्ट पे नहीं भी बात करें, मन से आपने या आपके Partner ने एक दूसरे के अलावा किसी और के लिए एक लव केयर महसूस करी, तो वो भी चीटिंग हो गई ना भाई। अगर फिजिकल लेवल पे नहीं मिले तो क्या हो गया, लेकिन मन से तो दूसरे के लिए अट्रैक्शन फील करी। अट्रैक्शन फील करना तो बड़ा नॉर्मल होता है, बट येस you know उससे ज़्यादा सोचा, चाहा या उस डायरेक्शन में you know again action initiatives लेने की कोशिश करी या सिर्फ you know एक बहुत ज़बरदस्त उस तरीके से सोचा। और ये भी एक रीज़न हो सकता है कि आप दोनों के बीच में पीछे इश्यूज रह रहे थे, वन ऑफ द रीजंस, ठीक है। तीसरा कोई इंसान, वो कोई भी हो सकता है। और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज सिक्स ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि शायद उस तरीके से चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही थी कुछ टाइम से या सितंबर स्टार्टिंग में, और कहीं ईगो इश्यूज भी थे, कहीं एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग था, कहीं you know चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही थी। लेकिन कहीं मिड सितंबर या सितंबर मंथ भी हो सकता है। यहाँ पे सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि सब चीज़ों को साइड पे रखते हुए आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने काफ़ी एफर्ट लिए चीज़ों को ठीक करने के लिए। देखिए, आपकी तरफ से और Partner की तरफ से दोनों की ही तरफ से एफर्ट रहते हुए दिख रहे हैं। आपके लिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, Partner के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। मैस्कुलिन एनर्जीज कहीं एक्शन लेने की बात करती हैं। आपने बहुत एंथुजियास्टिकली एक्साइटेड तरीके से एक्शन लिए, आपके Partner ने बहुत माइंड से एक्शन लिए या फिर माइंड से चीज़ों को डील किया, लेकिन अपने अपनी तरफ से आप दोनों ने ही चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करी। जो भी इश्यूज थे, मसले थे, रुकावटें थी, हर्डल्स थे, उनको ओवरकम किया, उससे डरे नहीं, घबराए नहीं, करेजियसली स्टैंड्स लिए। और यहाँ पे रिकंसिलिएशन का कार्ड कहता है कि सितंबर मंथ में अगर पीछे कुछ इश्यूज मसले चल रहे हैं तो रिकंसिलिएशन होता हुआ दिख रहा है, या मैं कहूँगी बहुत सारे चांसेस हैं। जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो किसी लेवल पे रिजॉल्व होती हुई दिख रही हैं, आप दोनों के बीच में चीज़ें ठीक होती हुई दिख रही हैं, आप लोग कनेक्ट एक दूसरे से पॉजिटिवली लविंगली होते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए एंड सितंबर के लिए यहाँ पर हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है कि देखिए रिकंसिलिएशन हो गया, समझौता हो गया, चीज़ें रिजॉल्व हो गई, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, लेकिन वो स्टेबिलिटी, वो सिक्योरिटी नहीं महसूस कर पा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे भी रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है रिलीजन एक रीज़न रह सकता है, सोसाइटी, घर के कोई बड़े रीज़न रह सकते हैं, घर के बड़ों का सोसाइटी का अप्रूवल नहीं है, या रिलीजन की तरफ से लगता है, फिर से मैं कहूँगी इश्यूज़ हैं।
या आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक का बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीफ है किसी चीज़ को लेकर, उसकी वजह से इश्यूज आ रहे हैं, या आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़िद पकड़ कर बैठे हुए हैं, कहीं you know rigidity, rigid हो रहे हैं चीज़ को लेकर, फ्लेक्सिबल नहीं होना चाह रहे हैं। और यहाँ पे कैट लेडी का कार्ड कहता है शायद you know आप दोनों ही अपने लेवल पे, आप दोनों में से कोई एक सेल्फ लव भी प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए September 2024 की लव Tarot रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।